Assalamu alaikum दोस्तों दोस्तों मैं हुँ साय जान इबराहीम एक नाइए इंट्र्स्टिंग वीडियो के साथ इसे क्रीशन्स एन मेडिको चैनल पर दोस्तों आज का जो मारे इंट्रस्टिंग टॉपिक है वह है माइटो कॉंड्रिया वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप स पडिस आएं सो ने सेल कउनेर्जू सेयुकर यह बीसिकली प्रेसेंड होती है कनरे आथैक्ड मेंबरिनर्फ चैंश ю कर सेसरे कंओ करता है जोके बैक्टिरिया में है यह रीसिकली क्यों रिस्पारिशन है इसका लीए Εपक्वार्टियौ्ट एक्विर्स की जाएं Due ये MDCAT के पास पेपर में आ चुका है इसमें जो राइबोसॉम का साइज होता है वो 70S राइबोसॉम होता है इसका जो सिंब्योटिक ओरिजन है वो बैक्टिरिया के साथ है क्यों कि जो एंडो सिंब्योंट हाइपोसिस था उसने इस बात को प्रूफ किया था कि ये बैक्टि है Awこれ बात करते हैं अब बात करते हैं मार्यट्रोंट Напर्चर पर नहीं चैज्ग तर्स अधर Singh को बएक्क्विट होसि़ख कि गया के इसको देगा मेंश पहले बात करते हैं एक outer membrane ग्तीकी ना चीर universe दिन ओती जो है यहां ग्याद्रिट संधी करते हैं अलिघाएँ वियािन अक्सिट्राइशन हो ती है अब बात करते हैं inанов HCB जो बाते है इन यहां जाकिटी है एक पार्मीयाबल खीम शिशर N फैरिक छलत करते हैं हम बात करते हैं inner membrane में कुछ no black structures होते हैं जिनको कहा जाता है F1 particles इसकी जो nature होती है वो होती है lipoproteins F1 particles basically करते हैं ATP synthesis cause करते हैं chemiosmosis process करते हैं perform और phospholulation perform करते हैं अब यह वाला MCQ के F1 particles inner membrane में मुझूद होते हैं यह past MDCAT paper में आ चुका है अब मैं बात करने लगा हूँ कि कौन सा structure में कौन सा mechanism होता है क्रैप cycle या TCA cycle जिसको कहा जाता है यह basically matrix में होता है और electron transport chain ETC और oxidative force solution यह basically inner membrane में होता है यह वाला भी MCQ past paper में आ चुका है अब इसको याद करने के लिए नीमोनिक बनाया हुए मैंने कमी आई कमी आई के से क्रैप सैकल M से मैट्रिक्स E से एटीजी और I से इनमम्रेन इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं Mitochondria को basically self-replicating organically भी कहा जाता है क्यूंकि इसमें ribosome भी होता है ribosome मजूद होने के विजए से protein बनती है और DNA भी मजूद होता है जिसके विज़ा से इसको self-replicating organically कहा जाता है Sorry मैंने जो आपको lipoproteins nature बताये थी वो fn particles की नहीं है वो क्रिस्टी की nature है lipoproteins अब बात करते हैं Mitochondria के functions पे Mitochondria basically food से different components से food के वहां से energy को extract करता है उसको convert कर देता है ATP Spent energy ADP की form में होते हैं उसको convert कर देता है ATP में इसी की वज़ार से इसको कहा जाता है powerhouse of the cell Mitochondria basically fatty acid metabolism भी करता है और aerobic respiration भी इसका काम है Organic molecules के breakdown में भी Mitochondria का major role है Diagram में देखा जाए तो यहां पर यह इसके inner membrane है जो के in four links बना के यह क्रिस्टी बनाती है और क्रिस्टी में हमारे पास क्या मिलते है F1 particles जो के ATP synthesis में involved होते हैं और यहां पर हमारे पास inner compartment आता है matrix तो यह important बात थी MDCAT related amitocondria के बारे में अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को like और share करें और मेरे चैनल को subscribe करें और bell icon को भी प्रेस कर देता कि मेरी हर नई आने वाले वीडियो आप तक अने से पहुंच सकें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए अल्ला हाफिज झाल झाल